हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो Rcf के बारे में आज हम बात करेंगे। इसके ऊपर मुझे काफ़ी कमेंट्स आए थे कि ये क्यों गिर रहा है, कब इसकी जो है इसके अंदर तेज़ी आएगी, तो सब इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इसके फंडामेंटल के बारे में भी जानेंगे, साथ ही साथ इंस्ट्रक्शन वैल्यू के बारे में हम जानेंगे, जिन लोगों को नहीं पता उनकी डेफिनेशन भी हम समझेंगे और इसकी इंस्ट्रक्शन वैल्यू क्या हो, हो अभी बता रहे हैं तो वो भी जो है हम जानेंगे। साथ ही साथ इसके टेक्निकल चार्ट के बारे में हम जानेंगे। तो यहाँ पर अगर देखें तो इसका मार्केट कैप अगर देखें तो पाँच हज़ार करोड़ के आसपास का है। कंपनी अगर देखें तो केमिकल और फर्टिलाइज़र बनाती है और इसके अंदर देखें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी, सरकारी कंपनी है, सेवेंटी फाइव परसेंट स्टेक जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। फिफ्टी टू वीक हाई अगर देखें तो एक सौ पैंतालीस रुपये है, वहाँ से अच्छा खासा जो है इसके अंदर गिरावट आई है। डिविडेंड यील्ड काफ़ी अच्छी है, ये मुझे काफ़ी बढ़िया लगता है। सेविंग अकाउंट का जो ब्याज है उतना तो है इसके जो है इसके अंदर आपको मिलता रहेगा, इतनी डिविडेंड यील्ड है चार परसेंट के आसपास की। और यहाँ पर इसकी बुक वैल्यू के नज़दीक है, अस्सी रुपये इसकी बुक वैल्यू है। यहाँ पर अगर देखें तो अच्छा खासा सपोर्ट भी मिल सकता है इसको, डाउन साइड रिस्क इसकी बहुत ही कम है। और जो चीप वैल्यूएशन के ऊपर अवेलेबल होता है उसके अंदर फ़ायदा वही होता है जो मैंने, जो कि अगर आपको मैं बताऊँ कि अभी इसका पीई रेशियो सिर्फ और सिर्फ पाँच के पीई के ऊपर अवेलेबल है, तो मतलब कि ये सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर अवेलेबल होते हैं शेयर, उसके अंदर जो है डाउन साइड रिस्क जो है बहुत ही कम होते हैं। मार्केट की तुलना में ये मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कम गिरते हैं। और साथ ही साथ इसका return on capital employ, return on equity अगर देखें तो पंद्रह सोलह परसेंट के आसपास काफ़ी बढ़िया कंपनी है और इसकी ग्रोथ भी काफ़ी बढ़िया इसने दिखाई है। ये हम आगे देखेंगे। यहाँ पर सबसे पहले तो इसका पीयर कंपेरिजन देख लेते हैं, ये इसके लिस्टेड पीयर से, और अगर इसके पी रेशियो के मुकाबले देखें तो अभी Rcf की बात करें तो पाँच के पीई के ऊपर अवेलेबल है, बाकी उससे कम के पीई के ऊपर ये जीएसएफसी अकेला है। उसके बाद अगर देखें तो सारे के सारे इसके ऊपर ही काम कर रहे हैं। साथ ही साथ अगर इसकी एवरेज अगर आप देखोगे तो वो है नौ से दस के आसपास की, ये सारे के सारे लिस्टेड पीयर्स की, फर्टिलाइजर एंड केमिकल कंपनी जो भी जितनी भी है। तो अगर इसको अगर आप दस का पी रेशियो दे तो ये सीधा सीधा यहाँ से डबल हो सकता है। ये आप कैलकुलेशन ये कि यहाँ पर बात हो रही है, ये मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर सीधा सीधी बात है क्योंकि अगर देखें तो इसका जैसे कि एवरेज अगर देखें सारी कंपनी की दस की है, अगर इसको दस का पी रेशियो दे दो तो एक सौ अस्सी से दो सौ रुपये तक भी ये जा सकता है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाले दो से तीन साल के अंदर ये दो सौ से सवा दो सौ तक भी जा सकता है। उसका रीज़न भी यहाँ पर आपको मैं बताता हूँ कि यहाँ पर अगर आप देखें क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि सबसे पहले तो ये इसका क्वार्टरली रिजल्ट आप देखिएगा साल दर साल, तो ज़रा इसकी सेल्स के अंदर देखिए कितना मतलब कि ऑलमोस्ट जो है ये एटी, एटी परसेंट के आसपास की सेल्स के अंदर बढ़त इसके रेवेन्यू के अंदर, साथ ही साथ इसका मुनाफा अगर देखें तो उसके अंदर भी उतनी ही बढ़त, एक सौ तैंतालीस करोड़ से बढ़कर सीधा सीधा दो सौ पैंतालीस करोड़ तक गया और साढ़े चार रुपये के आसपास का ई पी एस भी पोस्ट किया है इसने। साथ ही साथ अगर आप देखोगे आने वाले ये मार्च क्वार्टर का रिजल्ट जो है इसके लिए अच्छा रह सकता है। ये एक सीजनल भी इसके अंदर होता है क्योंकि जैसे कि आप देखेंगे कि यहाँ पर मार्च क्वार्टर का रिजल्ट दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट से इसका रेवेन्यू के अंदर जो है बढ़त देखने को मिली और साथ ही साथ जून क्वार्टर और सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट भी जो है अच्छा आने की उम्मीद रहती है क्योंकि तब जो है मानसून सीजन रहता है। और अभी अगर देखें तो इसका पूरे साल की अगर बात करें तो अठारह से बीस रुपये के आसपास का ई पी एस ये पोस्ट कर सकता है। और पिछले यहाँ पर अगर देखें तो तीन सालों के अंदर अंदर अगर देखोगे तो अच्छा खासा रेवेन्यू के अंदर भी बढ़त देखने को मिली और प्रॉफिट अगर आप देखें तो लगभग लगभग ढाई से तीन गुना तक इसका प्रॉफिट जो है इस पूरे साल भी में हो सकता है पिछले तीन साल के मुकाबले अगर आप देखें तो। तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ जो है यहाँ पर देखने को मिल रही है। और यहाँ पर ये इसकी बैलेंस शीट है, जितनी इसके अंदर मैं कहना भूल गया कि जितनी इसके अगर देखें तो ये रिजल्ट के अंदर जितनी बढ़त है पिछले तीन साल के अंदर उतना अभी शेयर प्राइस जो है बढ़ा नहीं है।
ये अगर आप देखें तो 150 के ऊपर देखें तो मल्टीपल यहाँ मल्टीपल ईयर का जो है रेजिस्टेंट है, तो वो जब तक पार नहीं होता तब तक जो है इसके अंदर ज़्यादा मतलब कि तेज़ी नहीं आती। लेकिन जब इसको पार करेगा डेढ़ डेढ़ सौ रुपये को, तब जो है इसके अंदर एक गजब की तेज़ी भी आ सकती है। और मैंने प्रीवियसली कई बार इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया था और इसके ऊपर जो है ये काफ़ी जो है हमारे रडार के ऊपर है। तो आगे हम अगर देखें तो अभी इसकी बैलेंस शीट ज़रा देख लेते हैं। इसका जो बोरोविंग है मतलब कि कर्जा, तो वो अगर आप देखोगे तो तीन हज़ार करोड़ के आसपास का है। तो कर्जा आपको थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा होगा, लेकिन ये कंपनी मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि इसका प्रॉफिट अच्छा है, ग्रोथ अच्छी है, तो कहीं ना कहीं ये कैपेबल है अपने प्रॉफिट जो डेट को पे करने में। साथ ही साथ मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कर्जा इसीलिए भी जो है थोड़ा सा बड़ा आया हुआ है क्योंकि इसने जो है अपनी कैपेसिटी को एक्सपेंड किया होगा। जैसे कि इसके रिजल्ट के अंदर ग्रोथ देखने को मिली है, वो उसी वजह से देखने को मिली है क्योंकि उसने जो है हो सकता है इसने अपनी कैपेसिटी को एक्सपेंड किया हो, तो ये एक पॉजिटिव साइन भी हो सकता है। और आगे अब इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप देखोगे तो वो उसके अंदर भी इस दिसंबर से उस दिसंबर की अगर साल दर साल अगर आप बात करोगे तो एफ I S की बात करें तो अच्छी खासी जो है इसने जो है अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। प्रीवियस ईयर में एक परसेंट के आसपास की होल्डिंग थी, वो तीन परसेंट के आसपास की हो गई है। साथ ही साथ जो डी I S है उसने भी जो जीरो पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी थी वो जो है वन परसेंट के ऊपर की हिस्सेदारी हो गई है, क्योंकि पच्चीस परसेंट के आसपास माल जो है पब्लिक के पास है, बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट माल तो प्रमोटर मतलब कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास है, और बीस परसेंट के आसपास अगर देखें तो पब्लिक के पास है। तो एफ I S और डी I S अगर देखें तो इसके अंदर जो है अपनी स्टेक को इंक्रीज़ किया है ईयर ऑन ईयर अगर आप देखोगे तो, तो ये भी एक पॉजिटिव चीज़ है। अब इसकी इंस्ट्रक्टिंग वैल्यू भी अब जो है समझ सकते हैं। यहाँ पर अगर देखें तो ये इसका डेफिनेशन है और ये आप देख सकते हैं कि कोटक सिक्योरिटी की वेबसाइट के ऊपर जो है बताया गया है। यहाँ पर गूगल पर जब आप सर्च करते हैं तो intrinsic value of the of a stock is its true value, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी definition. This is calculated on the basis of monetary benefits you expect to receive from in the it in the future. और आगे भी अगर आपको दिखाऊँ, अगर आप चाहें तो इस वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। यहाँ पर ये भी उसी की वेबसाइट के ऊपर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो इंस्ट्रक्टिंग वैल्यू का मतलब क्या है, ये इसके अंदर समझाया गया है कि ये जो है स्टॉक की जो है ट्रू वैल्यू जो फ्यूचर के अंदर जो कि आप इसी प्राइस को जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ये ट्रू वैल्यू को जो है यहाँ पर एक गिनती की जाती है और this is calculated on basic of monetary benefit you expect to receive from it in the future and let us put the way it is maximum value. और ये सारी की सारी जो है थोड़ा सा आपको शायद कॉम्प्लिकेट लगेगा, लेकिन ये आपको मैं आसान भाषा में समझाऊँ तो ये इंस्टीट्यूशन जो वैल्यू होती है वो काफ़ी ज़्यादा पैरामीटर के ऊपर जो है कैलकुलेट की जाती है उनके हिसाब से, और जो फ्यूचर के अंदर ये शेयर का प्राइस क्या हो सकता है और कहाँ तक जा सकता है उसी के जो है यहाँ पर एक अनुमान लगाया जाता है, एक पॉसिबिलिटी जो है जताई जाती है। और ये आप इसकी अगर इंस्ट्रक्टिंग वैल्यू अगर देखें तो अकॉर्डिंग टू दिस वेबसाइट आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसकी इंस्ट्रक्टिंग वैल्यू क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इकतीस दिसंबर 2022 की अगर बात करें तो इसकी इंस्ट्रक्टिंग वैल्यू ज़रा देखिए साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास, और तब इसका प्राइस जो है एक सौ चौंतीस रुपये था। अभी इसका प्राइस जो नाइन्टी फाइव रुपीज़ है और अभी जो है इसकी इंस्ट्रिक्टिंग वैल्यू जो है वो अपडेट नहीं की गई है। और ध्यान से समझिए, ये जो इंस्ट्रिक्टिंग वैल्यू होती है वो जो है हर क्वार्टर ऑन क्वार्टर अपडेट होती रहती है, उसके अंदर चेंज भी होता रहता है, ये घटती भी है और बढ़ती भी है। जैसे ही इसके रिजल्ट आते हैं उसके ऊपर जो है ये डिफरेंट पैरामीटर के ऊपर जो है वो कैलकुलेट करते हैं। और हर हर एक वेबसाइट के अंदर जो है जो इंस्ट्रिक्टिंग वैल्यू होती है वो अलग अलग भी होती है, अपने हिसाब से वो लोग कैलकुलेट करते हैं। और ये अगर आपको मैं बताऊँ तो ये इसका ग्राफ है, ये जो ब्लू कलर के लाइन्स है ये इंस्ट्रिक्टिंग वैल्यू है। जैसे कि यहाँ पर अगर आप देखें तो एक सौ रुपये के आसपास थी और ये रेड कलर की जो लाइन है, रेड कलर की लाइन ये जो है मार्केट प्राइस है। तो पहले इसका मार्केट प्राइस अगर देखें तो इंस्ट्रिक्टिंग वैल्यू के आसपास ही यहाँ पर ये चल रहा था, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि हम आपने देखा कि रिजल्ट जो है इसके अच्छे आने शुरू हो गए और ये सारे के सारे नीचे जो कैलकुलेशन की ये अलग अलग है डॉट्स, मतलब कि ये जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर का है, तीन तीन महीने का यहाँ पर जो है कैलकुलेशन किया गया हुआ है। तो अब इसकी इंस्ट्रिक्टिंग वैल्यू जो है यहाँ पर बढ़ गई है, लेकिन मार्केट प्राइस अगर देखें तो वो अभी नहीं बढ़ा है। तो अभी जो है इसके अंदर ये इसका ग्राफ है, इसके अंदर तो ये घटती भी है और बढ़ती भी है। ये रिजल्ट के ऊपर जो है एक्सपेक्ट करते हैं और गिनती करते हैं कि ये इसकी इंस्ट्रक्टिंग वैल्यू फ्यूचर के अंदर जो है क्या हो सकती है। तो ये थी इसकी डेफिनेशन इंस्ट्रक्टिंग वैल्यू की। और अब इसके चार्ट के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। और यहाँ पर देखिए तो आज इसका प्राइस नाइन्टी फाइव रुपीज़ के आसपास क्लोजिंग दी और इसका आर एस आई चौंतीस के ऊपर है, तो ओवरसोल्ड के करीब ही है, अभी ओवरसोल्ड हुआ नहीं है। इसके अंदर अगर देखें तो इन द शॉर्ट टर्म मुझे कुछ ज़्यादा डाउन साइड लग नहीं रही है। फिलहाल अगर देखें तो ये इसका वीकली चार्ट है और इसके अंदर जैसे कि मैंने बताया in the worst case scenario ज़्यादा से ज़्यादा ये अस्सी रुपये अगर देखें तो एक अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है, जो कि इससे सिर्फ पंद्रह रुपये ही नीचे है, क्योंकि वहाँ पर अगर देखें तो 200 वीक का मूविंग एवरेज है। और अगर आपने देखा होगा पिछले दो साल के अंदर अंदर अगर देखें तो ये जो इससे नीचे ये गया ही नहीं है। ये ब्लू कलर की जो लाइन है वो 200 वीक का मूविंग एवरेज है, उससे नीचे फिलहाल ये अभी नहीं गया है और ये एक अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है। ये वैसे ये काफ़ी दूर भी है यहाँ से, लेकिन ज़्यादा दूर भी नहीं, क्योंकि पंद्रह रुपये के आसपास का है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर डाउन साइड रिस्क जो है काफ़ी कम है और अपसाइड पोटेंशियल है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो इसके ऊपर आप अपनी नज़र बनाकर रख सकते हैं। अगर आपने इसके अंदर ऑलरेडी होल्डिंग रखी हुई है और अगर आप चाहे तो इसके अंदर होल्ड रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। और यहाँ पर इसने डेढ़ सौ रुपये तक आसपास का जो है एक रेजिस्टेंट भी फेस किया था और ये इसका मंथली चार्ट मैंने लगाया है। तो यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो इसका पचास मंथ का जो मूविंग एवरेज है वो भी अस्सी रुपये के आसपास है। तो अस्सी रुपये जो है काफ़ी बढ़िया जो है इसके लिए सपोर्ट बन सकता है। और ये बात मैं वर्स्ट के सिनेरियो की बात कर रहा हूँ। इससे पहले भी अगर देखें तो ये जो इक्कीस महीनों का मूविंग एवरेज है नाइन्टी थ्री रुपीज़, ये भी एक अच्छा खासा जो है सपोर्ट इसके लिए बन सकता है। साथ ही साथ मुझे तो ऐसा ये भी नहीं लग रहा है कि अगर मार्केट के अंदर छोटा मोटा करेक्शन के अंदर ये नब्बे रुपये से नीचे जाता हुआ भी मुझे नहीं लग रहा है कि ये नब्बे रुपये के नीचे आसानी से जा सकता है। नब्बे रुपये भी एक अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है, उससे नीचे अगर देखें तो अस्सी रुपये। अपसाइड पोटेंशियल की अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा है और ये काफ़ी लॉन्ग टर्म चार्ट मैंने यहाँ पर थ्री महीने का चार्ट लगाया है क्योंकि सिर्फ और सिर्फ आपको दिखाने के लिए, जैसे कि मैंने बताया था कि ये डेढ़ सौ रुपये अगर देखें तो ये एक मल्टीपल मल्टी ईयर एक रेजिस्टेंट है इसके लिए, क्योंकि यहाँ पर एक इसने हाई बनाया था दो हज़ार आठ की बात हो रही है जब इस मार्केट के अंदर क्रैश आया था। और उसके बाद देखें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इसके अंदर वॉल्यूम भी अभी फिलहाल देखें तो एक दो साल में काफ़ी बढ़िया वॉल्यूम आया था। और साथ ही साथ यहाँ पर इसने एक हाई बनाया था, लेकिन हाई के ऊपर वो टिक नहीं पाया और वापस से थोड़ा सा नीचे आया है। तो कहीं ना कहीं अभी अगर देखें तो एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी भी बन सकती है। और यहाँ पर फिर से इसका डेली चार्ट लगाया है तो इसके सपोर्ट और रेजिस्टेंट हम डिस्कस कर लेते हैं। शॉर्ट टर्म की अगर बात करें तो फिलहाल इसका प्राइस जो है नाइन्टी फाइव रुपीज़ है।
मुझे ऐसा लग रहा है कि नाइन्टी रुपीज़ से लेकर एटी एट रुपीज़ एक जो है अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है। अगर किसी को शॉर्ट टर्म के लिए बाइंग कर, करनी है तो इसी लेवल के आसपास का स्टॉप लॉस भी रख सकते हैं और साथ ही साथ आप अगर वेट करना चाहें तो वेट भी कर सकते हैं। और हमेशा मैं कहता हूँ कि अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो एक साथ बाइंग मतलब कि आप अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन एक साथ बाइंग ना करके थोड़ा थोड़ा करके बाइंग करें, वेट करके अगर बाइंग करें तो जो है ज़्यादा बेहतर रहता है। और रजिस्टेंट की हम बात करें फॉर द शॉर्ट टर्म तो सबसे पहला तो रजिस्टेंट हंड्रेड रुपीज़ ही अब रहेगा, क्योंकि यहाँ पर देखें तो एक साइकोलॉजिकल एक रजिस्टेंट रहता है राउंड फिगर। साथ ही साथ एक उसके बाद देखें तो एक सौ पाँच रुपये, क्योंकि वहाँ पर अगर देखें तो दो सौ दिनों का जो है मूविंग एवरेज है। ये हो गई शॉर्ट टर्म एक रेंज की बात। अगर लॉन्गर टर्म की अगर बात करें तो जैसे कि मैंने बताया अस्सी रुपये जो है एक अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है। और रजिस्टेंट की अगर बात करें तो सबसे पहले एक सौ बीस रुपये, उसके बाद देखें तो एक सौ पैंतालीस रुपये से लेकर एक सौ पचास रुपये, जो कि एक इसका मल्टी ईयर रजिस्टेंट है। और जैसे ही एक सौ पचास को ब्रेक करेगा इसके अंदर एक मुझे ऐसा लग रहा है काफ़ी ज़्यादा तेज़ी आ सकती है, जो कि इसको दो सौ से सवा दो सौ रुपये तक भी ले जा सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है। तो इसके ऊपर आप अपनी नज़र बनाकर रख सकते हैं। इसके फंडामेंटल मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं, डाउन साइड रिस्क कम इसके अंदर लग रहा है, और तो इसके ऊपर अपनी आप नज़र बनाकर रख सकते हैं। और आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, अगर आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें और शेयर करें जो भी लोग share market के अंदर जुड़े हुए हैं। होप कि आप सबको कुछ नया सीखने को मिला, और सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.